मौत से मनुशकी हमेशा ठंती है जूजने का मेरा कोई रादा न था, बोड़ पर मिलेंगे, इसका वादा न था रास्ता रोपकर खड़ी हो गई जूजने का मेरा कोई रादा न था, बोड़ पर मिलेंगे, इसका वादा न था, रास्ता रोपकर वखड़ी हो गई यू लगा जुन्दगी से बड़ी हो गई, मौत की उम्र क्या दो पल भी नही शुद्ध हिदे की जुआला से, विश्वास देप निशकंप जलाकर, कोटी कोटी पग बढ़े जा रहे, तिल्तिल जीवन गला गाकर, जब तक धेना पूरा होगा, पक्की गती नहीं रुकेगी, आज कहे कुछ दुनिया कल को बिना जुके ये नहीं रहेगी यूदा जंदगी से बड़ी हो गई, मौत की इम्र क्या दो पल भी नहीं ये एक युग ड्रिस्टा की अटल वानी है एक आजाज शत्रू का अटल विश्वास था कवी हिदे पीम का जीवन दर्शन था जिवा में जिसकी सुरसती बस्ती हो ऐसे राजनीता की शब्द थे इन शब्दों में ही एक भारत को उतकर्ष तक पहुंचाने का रोड मैप भी साथी सभी भारतवासियों के साथ विकास और उतकर्ष के लक्षे को पाने की विराड सोच भी ये योग पुरुष तिर्फ शब्दों का बाजिकर या चितेरा नहीं बलकि उनको जमीन पर साकार करने के लिए निरंतर संखर्षत योधा था भारतिय राजनीती के इस पुरो बात नहीं होगी आज बात अटल यूग की होगी आज आपको हम बताएंगे वह अटल राज जो शायद आपको ना पता हो इसके साथ ही एक बार फिर आपको सराबोर कराएंगे अचल की उन कविताओं से जो सीथे दिल पर दस्तक देती है तो अगले 20 मिनिट आप देंगे अ अमर अजय अटल यूग को श्रधांजली वाकई विनाम की तरह भारतिय सियासत और इतिहास में अटल हो गए एक व्यक्ति के रूप में अटल जितने सहस थे व्यक्तित के रूप में उतने ही विराठ और पता नहीं कितने आयाम उभर कर आते रहे धुन के पक्के दोस्ती में सच्चे विचारधारप और अटल और सबसे बड़ी बात आरसेस के स्वसेवक की पहली पैचान के साथ ही सर्वधम संभाव के दर्शन के सबसे बड़े ब्रैंड एमबेस्टर भी अटल हमेशा किसी भी पत से बड़े कद के नेता रहे जनसंग से लेकर बीजेपी के पहले अध्यक्ष तक के सफर में कितने भी उतार छड़ाव देखे हूं लेकिन अपनी सोच से कभी डिगे नहीं बीजेपी के तो वो शुलाक पुर्ष रहे लेकिन पीम के तौर पर अटल ने जो किया वो राज की बात की केंद्रिय विशेवस्तु है उनकी सक्षियत के तमाम आयामों के बीच जो सबसे बड़ी बात सबसे कम उभर कर सामने आती है वो है अब तक के सबसे बड़ा रिफॉर्मिस्ट पीम होना यकीन मानिये 1951 में नर्सिंग राव और मनमोहन की जोडी ने सुधार की जो पट्रियां बिछाई थी उन पर त्वरित विकास के रेल गारी दोड़ने का काम प्रधान मंत्री अचल विहारी वचपई ने भी किया था जो उस पर त्वरित विकास के रेल गारी दोड़ाने का काम ततकालीन प्रधान मंत्री अचल विहारी वचपई ने भी किया 21 शताब्दी में जब दुनिया जा रही थी उस समय जल धल से लेकर नभ तक सुधारों वाले फैसले ना लिये गए होते तो नई शताब्दी में भारत इस तरह से उभर्टिवी ताकत नहीं होता गीत नहीं गाता हूँ बेनकाब चहरे है दाग बड़े गहरे है तूतता दिलस्म आज सच से भैखाता हूँ लगी कुछ ऐसी नजर लगी कुछ ऐसी नजर बिक्रा शीशे सा शहर अपनों के मेले में मीत नहीं पाता हूँ गीत नहीं जाता, गीत नहीं, जाता, तरह विश्वास घात की कल्पना है पीठ में छुरी सा चांद, रह हो गया रेखा फांद, मुक्त के ख्षणों में बार बार बंध जाता हूँ, गीत नहीं, जाता हूँ, गीत नहीं, पर देश बढ़ा था उसे रफ़तार दी और देश की अर्थविवस्ता की ऐसी शक्ल मिली जो एक किस्वी सदी के लाइक थी 1998 से लेकर 2004 तक बीज़ेपी के नितित वाली राज़क सरकार ने कई ऐसे फैसले लिए जिसने हमारी और आपके जिंदगी में सीधा असर डाला को जिन दो सबसे बड़ी बातों के लिए याद किया जाएगा वो है उन्होंने नेटवर्क के जाल से पूरे भारत को संबाद तंत्र से जोड़ दिया चैलिक्रॉम क्रांती के जरिए साथ ही एक जगह से दूसी जगह जाने के लिए उन्होंने सुवनित चतुर्भुज योजना के जरिए देश के सुदुरवर्ते इलाकों को भी ऐसे जोड़ा कि बाहन से लेकर याद याद तक की सबसे बड़ी ना सिर्फ क्रांती हुई बलकी रोजगार भी मिले आज लगभग हर हिंदुस्तानी और उसके परिवार बस एक मोबाईल कॉल से जुड़े हुए हैं भारत में ये अटल की दूरगामी सोच से ही संभव हो पाया पहले स्पेक्टरम पर सरकार और सेना का कबजा होता था उसे निजी शेत्र के लिए खोनने से ना सिर्फ पूरा देश और दुनिया समबाद के तंस से जुड़ा बलकी रोजगार के जबरदस्त अफसर भी पैदा हुए इस तरहा राजमार्ग बनाने का और गाओं को पके रास्ते से जोड़ने का जो क्रांतिकारी फैसला हुआ उसने विकास की रफ्तार को सरपट दोड़ाया इसी तरह टेक्स रिफॉर्म को लेकर पूरे देश को साथ लेने की शिर्वाद भी बजपई की समय में हुई टेक्स रिफॉर्म सिर्फ के इंद सरकार का कर्म कांड नहीं बलकी पूरे देश की जुरुत है इसे ना सिर्फ वो समझे बलकि सभी दलों को समझाने में भी काम्याब रहे समवेशी राजनितिक सिधान्त के मद्दे नजर अचन ने टेक्स के लिए बनी कमीटी की अध्यक्ष का पद विपक्ष को दिया और सभी दलों की शिर्कत की वो एक शिर्वात थी जो अब एक देश और एक टेक्स के मुकाम तक पहुँच सकी इसके अलावा ओर्जा में सुरेश प्रभू को लाकर निजर शेत्र को यहां लाए तमाम राजनितिक विरोधों के बावजूद आज ओर्जा की शेत्र में भारत किस्ति थी उस समय लिये गए फैसले की रोशनी का विस्तार है स्टील अथोरिटी ओफ इंडिया को पुनहा जीवित से लेकर विनिवेश जैसे साहसिक फैसले भी लेने से नहीं चूका गया अप्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी की महत्व कांशी सागर माला पर्योजना जो समुद्वर्ती इलाकों के विकास और रोजगार के लिए बेहत एहम है और अंतरास्टे व्यपार के लिहाद से बेहत जरूरी है और फाइदा का सौधा है उसके भी शुरुवाद बाचपई सरकार में ही हुई थी जिस तरह से पानी को लेकर तमाम राज्यों की बीच में विवाद चल रहा है उसका भी निराकरण अटन नदी जोडोग पर योजना के तहत लाए थी कैन बेतवा और कुछ जगह ये प्रियोग सफल कर अटन ने साबित कर दिया था कि वो सिर्फ राजडीता नहीं बलकि युग जिस्ता है पल से रक्षितियत्तंतता दुखी मनुजता के हित वर्फितयत्तंतता इसे मिटाने की साजश करने वालों से कहदो चिनगारी का खेल बुरा होता है और उनके घ्राग लगाने का जो सपना वो अपने घर में सदा खरा होता है जरा सोचिए कि ये सब सुधार अटल विहारी वर्जपाई ने किस समय किये वो राजनीती का सबसे दुरू संक्रमन काल था मंडल कमंडल की सियासत से तमाम शेत्रों जातियों भाशाओं और धार्मिक अस्मिता जैसे मुद्दे अपने सबसे चरम पर थे पूरे देश में शेत्रे दलों का आवी भार्व था सियासत में नए शेत्रे खिलाडों की बड़ती भूमिका और दवाब वही नई शुताबदी में जाती दुनिया जिसमें भारत की राज़ी थी और स्थिर्ता के चर्मत कर्ष से गुजर रही थी गड़बंदन सरकारे लगातार असफल हो रही थी ऐसे में जोब सरकार बचाना और देश को अस्थिर्ता के भमर से निकानना सबसे बड़ी चिनौती थी तो अटल ने देश को गड़बंदन धन का मर्म समझा और हिंदुस्तान के लोकतंत को मजबूत करने वाला मिली जुली सरकार चलाने का गुरु मंत्र भी दिया में का मेरा कोई राधा नथा प्रुबर पर मिलेंगे इसका बादा नथा रास्ता रोग पर खड़ी हो गई यू लगा गुंदगी से बड़ी हो गई मौत की उम्र क्या मौत की उम्र क्या तीन पल भी नहीं मौत की इम्र क्या दो पल भी नहीं है कि जापने वाले ने दो का तीन कर दिया है मौत की उम्र क्या तीन दो पल भी नहीं जिन्दगी शिल्षिना आज कल की नहीं मैं जीवर जिया मैं मन से मरू मैं जीवर जिया मैं मन से मरू लोट कर आओंगा कूछ से क्यों दरू तू दबे पाओ चोरी छुके से ना सामने वार कर थे मुझे आदमा मौत से बेख़वर जिन्दगी का सफर शाम हर सुर्मई रात बंसी का सफर बात ऐसी नहीं कि कोई घम ही नहीं राजनेती का स्थिर्ता कितना गंभीर संकर था इसे ऐसे समझ ये कि 1990 में जब पीएम नरसिमा राम ने दुनिया के लिए भारत के दर्वाजे खोले तो भारत में आम लोगों की जेब तक पैसा पहुंचाने की शिर्वात हुई बाहर से निवेश और निजी शेत्र के लिए रहा आसान करने से जो आर्थिक विकास की प्रक्रिया बढ़ी थी 1996 में रुकती हुई दिखने लगी पहले तेरा दिन में बाजपाई की सरकार गिरी फिर देव गोडा बने और फिर इंद्रकुमार गुच्राल के नतित में दो संग्त मोर्चा सरकारे बनी लेकिन आपसे खीच अतान में ना तो कुछ फैसले हो पा रहे थे और ना ही सरकार कारिकाल पूरा कर पा रहे थी ऐसी स्थिती में दो दर्जन से जादा दलों के साथ पहले 1998 से 1999 तक 13 मा और फिर 1999 से 2004 तक BJP ने दो दर्जन दलों को साथ मिले कर सरकार चलाई आप तरजिश में अजट दुर्गसा जागरुक प्रहनी युक युगकार मुर्तिमंत इस्थैरी ठीरता की प्रतिमासा तल्वडिक नगपति विशाल है नवती ज्छाती को छूदासा केर्थि-पुंजसा दिव्यदीपकों के प्रकाश में जिलमल जिलमल दीपतमा का पु कौन कह रहा उसे हिमाले कौन कह रहा उसे हिमाले बहतो हिमा पुर्टक च्वाला गिरी अरवा उखनकन गवर कंदर बुंजित धुंच कर रहा अबतक दिंदिंदमरू का भईरवस्वर गोरी शंकर के गिरिकवर शेल शिखर निरजर वन उपवन तंचन दीपित शंकर के तीसरे नयनकी पले वन्निसे जगमद जोतित जिसको चूकर खनभर में ही काम रह गया था मुक्ठी भर किसको छूंकर छण भर में ही काम रह गया था मुठी भर यही आगल प्रतिदिन प्राची अपना हरु सुहाग सजाती और प्रकर दिनकर की कंचन काया इसी आग में पलकर निशिनश दिन जलतन प्रतिपल सुष्ट प्रले पर्यंत तमाग जगती को रास्ता दिखाती यही आगले हिंदु महा सागर की चाती है धदकाती पूरब से लेकर पर्श्रिम तक और उत्तर से लेकर दक्षिन तक तमाम शेत्रिय दलों के साथ मिलकर मिली जुली सरकार में भी सबको सम्मान जनक भागिदारी देकर वास्तव में लोकतंत की प्रतिष्टा को नया आस्मान दिया साथ ही वैश्विक फलक पर भारती अर्मानों को छाज जाने का नया फलक भी वैसे बर्चपाई के व्यक्तित का ही ये चुमबक था कि राज्टिय स्वसेवक संग से निकले जनसंग और फिर बीजेपी की राजनीती आस परश्वता को उन्होंने खत्म किया 1970 से 80 के दशक में पहले बीजेपी को उन्होंने तमाम राजनीतिक दलों की बीच स्विकार्य बनाया और फिर सदी के अंत में उन्होंने लोकतांत्र में गड़बंदन सरकारें कैसे राश्च चहित में बड़े फैसले ले सकती है इसकी नजीर पेश की कोट चरण बढ़ रहे घे की ओन विलंतर केशव के या जीवन तपकी यह पवित्रतम धारा साथ सहत ही नहीं साथ सहत ही नहीं करेगा इससे भारत सारा यह नवगंगा तोड़ चली है बाधाओं की कारा एक चन्म क्या यहां फूल पशबल में सिरदे मारा भूल पर नहीं को तोर हिमान है चीर जता है चली सिंदु की ओर नगर प्राम नगर ग्राम पुर डगर दुबाती इसका ओर नचोर किसने ऐसा दूद पिया जो रोक है गति तूफानी यह जीवन का जवार चली भनाती प्रखर जवाने योग हार जाते हैं लेकिन योवन कभी नहारा एक निश सबसे बड़ी ताकत थी वैचारिक प्रतिवधिता के साथ तारकेक और सम्वेदन शील सियासी रचना संसदिय गरिमा को लेकर सजब विपक्षी दरों पर मुद्दों पर कछोर प्रहार के साथ लोगतांत्रिक मुल्यों के प्रती अटूट निश्ठा उनका जीवन दर्शन था यही कारण हैं कि अंतरास्टे स्तर पर भी वो आउट ओफ बॉक्स जानिस नहीं चोके अमारिका समीत पूरी दुनिया की धोंस के सामने ना जुकते हुए पोखरन दोकर परमानुशक्ति संपन्द बने और दुनिया के प्रती बंद जेले लेकिन उससे और जादा मजबूत होकर भारत उब्रा इसी तरह पाकिस्तान जैसे पडोसी के साथ लहोर यात्रा जैसा सहसिक कदम इसके बाद करगिल युद छेड पाकिस्तान ने पीट पर छुड़ा घुपा फिर भी आगरा में शिखर वारता कर शांती कायम करने की कोशिश भी की हाला कि कारगिल हो या संसत पर हमला इसके बाद सख्त फैसले लेने से भी अटल ने गुरेज नहीं किया अटल के सद इच्छा और कूटनुती का ही परिणाम था कि दुनिया के सामने पाकिस्तान का असली आतंकी और आविश्वस ये चेहरा सामने आया दुनिया का इतिहास पूचता रोम कहां यूनान कहां है घर घर में शुवादिन जनाता वह उन्नत इरान कहां है दीप भुजेंग पश्मी गगन के त्याप्त अग्वा बरबर धियारा किन्त चीर कर समती चाती चमता हिंदुस्तान हमारा हमने उरकास नेह लुटाकर पीरत इरानी पाले है निजी जीवन की जोती जनाम मानवता के दीपक बाले है जग को अमृत का खत देकर हमने विशकातान किया था मानवता के लिए हर्ष से अस्वज्र कादान किया था जब पश्चिम ने वनक भल खाकर चाल पहन कर लाज बचाई तब भारत से सामगान का स्वर्विक स्वर्था दिया सुनाई अगर अटल विहारी वजपाई को राजनीती सिले कर अर्थनीती तक का सबसे बड़ा सियासी रिफॉर्मिस्ट यानी सुधारवादी कहा जाए तो शायद गलत नहीं होगा गटबंदन सरकार चलाने का चमतकार करना उस समय में धक तोनने जैसा था वो तो किया ही इसके साथ ही 2004 का बीज़ेपी और अंडिये का कैमपन आजाद भारत के तिहास में सबसे अलहदा था नतीजे भले ही एंडिये के पक्ष में ना गए हूँ लिकिन सचाई ये है कि सकरात्मक प्रचार के जरिये चुनाव लड़ने की वो पहली कोशिश थी इंडिया शाइनिंग का नारा दे कर खासतोर से युवाओं के दिल में जगा बनाने की कोशिश की गई थी मगर कुश तातकालिक परस्तितियों और बीजोपी के अंदूनी सियासत और कमी से एंडिये नहीं आ सकी थी अटल वियारी वाजपई कितने किस्से और कहानिया हैं इतना कहा और किया कि सब पर चर्चा करने में महीनों लग जाएंगे फिर भी पूरा नहीं पड़ेगा बतार प्रधान मंत्री और बीजोपी के नेता के तौर पर वो सबसे बड़े और सर्वमानने गैर कॉंग्रेसी राजनेता थे इसमें कोई संदे नहीं अटल को लोग लचीला और समावेशी बताते हैं और लगातार विपक्ष तो कहता ही रहा है कि एक अच्छा व्यक्ती गलत पार्टी में है मगर अटल लेना सिर्फ हमेशा ऐसे न कारा बलकि कभी भी अपने हिंदू होने और व्यचारिक प्रति बदिता को चिपाने का काम नहीं किया चाही जनता पार्टी के संग छोड़ देने की शर्थ के बाद सरकार से निकल जनसंखा नाम बदल कर भारती जनता पार्टी का सथापक अध्यक्ष बन कर अपनी पहचान पर समझोता ना करने का फैसला रहा हूँ या फिर पियम रहते खुद को पहले स्वसेवक बनाने का अटल इस मामले में बिल्कुल स्पश्ट थे क्ड़ा कर चलना होगा बादाए आती है आये घरने परिले की घोर गटाए पामों के मीचे अंगारे सर पर बरसे यदि ज्वालाए निज हाथों से हस्ते हस्ते आग लगा कर चलना होगा कदम बिला कर चलना होगा बाधाये आती है आए गिरे प्रले की खोर घटाए पाओं के नीचे अंगारे सर पर बरसे यदि ज्वाला आए नी हाथों से हस्ते हस्ते आग लगा कर चलना होगा खदम में आगर चलना होगा हाथ से रुदन में तूफानों में अटल का जीवन दर्शन बिलकुल इस पस्ट था कि आराध है और आस्था से कोई समझाता नहीं करेंगे मगर इसका दूसरा पहलू ये था कि दूसरे के मजभब और उपासना पदवती के आधार पर उससे कोई भेद नहीं होगा वैचारिक मदभेद होने पर वो अपने मुल्लों पर अडिक थे लिकिन दूसरे के विचार को भी पूरा सम्मान और इस्थान था वे खुद को हिंदू कहने में गर्व मैसूस करते थे लिकिन संकुचित हिंदूत के विचार को वो सिरे से खारिश करते थे जम्मु कश्मीर को लेकर संग और बीजेपी का जो मत था उससे वो कभी नहीं दिगे ये अलग बात है कि वो सभी को साथ लेकर चलकर समाधान की दिशा में बढ़ते रहे जुमूरियत और इंसानियत का जो सूतर वाक के देकर अटल गए उससे ही रास्ता निकला कहते हैं कि असली राजिता वो होता है जिसके लिए गए फैसले आगे देश की सतती और संस्किती के साथ और प्रासंगिक और दूरदर्शी नजर आए इसी कड़ी में कहा जाता है कि अटल योग की छाप 21 सदी के भारत पर पूरी तरह से रहेगी अटल, अजर हैं, अमर हैं और हमेशा वो सभी की दिलों में जिन्दा हैं अबन सहेंगे जननीके केशो का कर्शन, कंतक पत पर पाउ बढ़ाते काते जाना, हर बाजी पर हमें यहां सरवस्त्र लगाना, जन्म मरान का खेल या नूठा इसमें हार नहीं है, वह क्या चल पाएगा जिसको पत्र से प्यार निश्मिए बीते वर्ष अनेक पंत पर राही एक चला था, अंदकार का वक्ष चीर कर दीपक एक जला था, दैन्य दास्य का पंक दबा कर शतदल कमल खिला था, कार रात्र को भेज जोदि का पकर पुण्य निकला था, पत पर चलते चलते ही वह राह बन गया, तिल तिल कर जनती चलते ही दाह बन गया, वह कैसा था भक्त स्वयं भगवान बन गया, कुम्भकार की कृति होकर निर्पान बन गया, मौत से मनुशकी हमेशा ठंपी है, जू जुने का मेरा को इरादा न था, मोड़ पर मिलेंगी इसका वादा न था, रास्ता रोपकर खड़ी हो गई, जू जू जने का मेरा कोई रादा न था, दूर पर मिलेंगी इसका वादा न था, रास्ता रोपकर वह खड़ी हो गई, यू लगा जुन्दगी से बड़ी हो गई, मौत की इम्र क्या दो पल भी नहीं,